Hello friends, I welcome you to our channel Vital Vide Visual. In this video, I am going to share this cue card and the name of the cue card is Describe a person who impressed you the most when you were in primary school. तो गाइस आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं क्यू कार्ड, तो आप बने रहे हमारी आज के इस इंटरेस्टिंग video में। सो गाइस अगर आप फर्स्ट टाइम हमारे चैनल का विजिट कर रहे हो तो आप हमारे चैनल को subscribe कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो ielts से रिलेटेड देखने के लिए, और साथ ही साथ बेल आइकन दबा सकते हो जिससे कि आपके पास हमारी लेटेस्ट वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ सके। और गाइज ये वीडियो पूरी देखने के बाद अगर आपको यूज़फुल लगती है तो आप इस वीडियो को like कर सकते हो और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो शेयर कर सकते हो। और guys the last thing is, अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड अपना फीडबैक सेंड करना है या फिर आपको नेक्स्ट टॉपिक का नाम सजेस्ट करना है तो वो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। So guys without wasting any time let's start today's video. So आज का जो क्यू कार्ड है उसमें हमें एक ऐसे person के बारे में डिस्क्राइब करना है, एक person के बारे में मेनली हमें क्या करना है, डिस्क्राइब करना है जिसने हमें बहुत ही ज़्यादा impressed किया हो जब हम primary school में थे। तो हमें ये क्या करना है, पास्ट में बताना है। सो गाइस जो ये क्यू कार्ड है उसके बुलेट पॉइंट्स हैं। The first one is who he or she is. अगर वो लड़का है तो ही और लड़की है तो शी, मतलब वो person कौन था, कौन है एक्चुअली, is लगाया हुआ तो कौन है वो। The second is how you knew him or her, आप उसको कैसे जानते हो, आपको ये बताना है। The last third one is sorry why he or she impress you the most, उसने आपको इतना ज़्यादा प्रभावित क्यों किया, क्यों आपको इतना ज़्यादा इम्प्रेस किया, हमें यह बताना है। The last one is and how you feel about him or her, आपको उसके बारे में कैसा फील होता है ये बताना है। So guys here we have the sample answer of this cue card. Primary school is our first school, जो primary school होता है वे हमारा पहला स्कूल होता है। एंड और फ्रॉम here, और यहीं से our journey of learning a lot of new things, हमारी जो जर्नी होती है नई चीज़ें, काफ़ी सारी नई चीज़ें सीखने की, स्टार्ट्स शुरू होती है। In primary school, primary school में we meet many people, हम बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, who are new to us, जो कि हमारे लिए नए होते हैं। एंड और only a few of them, और उनमें से कुछ ही इम्प्रेस अस सो मच, बहुत ही ज़्यादा हमें प्रभावित करते हैं। इम्प्रेस का मतलब होता है प्रभावित करना। दैट कि we can never forget them, कि हम उनको कभी नहीं भूल सकते। फॉरगेट का मतलब होता है भूलना। सो, यहाँ तक मैंने क्या किया है, इंट्रोडक्शन लाइन बनाई है। बाकी गाइज अगर आपको ज़्यादा लॉन्ग लगे तो आप इसको थोड़ा सा काट सकते हो बीच में।
सो, यहीं से हम स्टार्ट करते हैं हमारा cue card. So here I would like to talk about a person. तो यहाँ पे मैं एक ऐसे person के बारे में बताऊंगी who impressed me the most, जिसने मुझे बहुत ही ज़्यादा प्रभावित किया था when I was in primary school, जब मैं primary school में थी। The name of this person is Missus Mamta. इस person का जो नाम है वो क्या है? Missus Mamta. She was a middle aged, kindly and understanding lady. मतलब कि वो मिडल एज्ड की थी, मतलब कि मध्य उम्र की थी। काइंडली मतलब बहुत ही ज़्यादा काइंड थी, दयालु थी और समझदार थी। She was a principal of my primary school. वो मेरे primary school है उनकी उस स्कूल की प्रिंसिपल थी। I met her in third class. मैं उनसे थर्ड क्लास में मिली थी। एंड और I knew her when she started giving us classes of Hindi. और मैं उनको तब से जानती हूँ जब उन्होंने हमें शुरू किया था देना जो क्लासेस होती हैं हिंदी की। She was our Hindi teacher. वो हमारी हिंदी टीचर थी, हिंदी अध्यापिका थी हमारी। Although I was a good student, हालांकि मैं एक अच्छे स्टूडेंट था। एंड और I was very intelligent in studies. मैं पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा तेज थी, मतलब इंटेलिजेंट होशियार थी। बट पर my handwriting was not good at that time. उस टाइम जो मेरी हैंड राइटिंग है, जो हाथ से हम लिखते हैं ना लिखावट, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी उस समय। एट that time का मतलब है उस समय। My handwriting was so bad, मेरी हैंड राइटिंग है, हाथ की लिखावट है जो, वो बहुत ज़्यादा बुरी थी। दैट कि my teachers used to take a lot of time while checking my notebook. कि मेरे जो अध्यापक थे वो इतना सारा टाइम लेते थे कि जब वो मेरे नोटबुक चेक करते थे तब। I was very worried about this thing. मैं इस चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा चिंता में थी। वरीड का मतलब होता है चिंता में होना। Then फिर वन डे, एक दिन, my class teacher, जो मेरी क्लास टीचर थी, told this to my parents. उन्होंने ये चीज़ मेरे पेरेंट्स को बताई। They scolded me a lot. तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे बहुत ज़्यादा डांटा। स्कोल्डेड का मतलब होता है डांटना। I tried a lot to make my handwriting accurate. मैंने बहुत कुछ किया, ट्राई मतलब मैंने बहुत कोशिश की, अ लॉट बहुत ज़्यादा, कि मैं बना सकूँ जो मेरी हैंड राइटिंग है उसको एक्यूरेट मतलब सही, एंड और ब्यूटीफुल मतलब सुंदर। बट पर there was no improvement, पर वहाँ पे कोई भी इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाई। I was sad, मैं बहुत ही ज़्यादा उदास थी। एंड और sitting alone during the recess, और जो रिसेस है उस टाइम मैं क्या कर रही थी, अकेले ही बैठी थी। अलोन मतलब अकेले, सिटिंग मतलब बैठना, ड्यूरिंग मतलब दौरान, रिसेस का मतलब तो अद्धी छुट्टी होती है, जैसे उसको पंजाबी में अद्धी छुट्टी बोलते हैं। रिसेस का मतलब तो सबको पता है। सो सडनली, सडनली का मतलब होता है अचानक। The principal ma'am, जो प्रिंसिपल मैम थे, केम टू मी, वो मेरे पास आए, एंड और आस्क्ड मी the reason, और उन्होंने मेरे से पूछा जो कारण है वो पूछा, फॉर my sadness, मेरी उदासी के लिए। Then फिर I told her everything, मैंने उनको सब कुछ बताया। एंड और she helped me for one month, उन्होंने मेरी एक महीने के लिए सहायता की, in making my handwriting beautiful, कि जो मेरी राइटिंग है वो अच्छी हो सके, मतलब सुंदर बन सके जो मेरी हैंड राइटिंग है। So after a one month, एक महीने बाद, आफ्टर अ मंथ बोल सकते हैं या फिर आफ्टर वन मंथ, एक महीने बाद, my handwriting became beautiful, मेरी हैंड राइटिंग सुंदर बन गई। मी, मैं, my parents, मेरे जो मम्मी पापा हैं वो, एंड और my teachers, मेरे अध्यापक, वर वेरी हैप्पी, वो बहुत ही ज़्यादा खुश थे, विद this thing, इस चीज़ से। She taught me, उन्होंने मेरे को सिखाया। टॉट का मतलब होता है सिखाना, मतलब जो मेरे प्रिंसिपल थे उन्होंने मेरे को सिखाया दैट कि everything can be done right, कि हर एक चीज़ सही तरीके से की जा सकती है। It just takes courage, इसके लिए क्या होना चाहिए, करेज मतलब हिम्मत होनी चाहिए, इसके लिए जस्ट एक हिम्मत की ज़रूरत होती है। She taught me this thing, उन्होंने मेरे को सिखाया ये वाली चीज़, at such an easy way, इतनी आसानी मतलब इतने आसान तरीके से, एंड और एट यंग एज, और बहुत ही यंग एज में। This thing, ये चीज़, रिमाइंड्स मी ऑफ हर, ये चीज़ मेरे को उनकी याद दिलाती है। रिमाइंड्स मी मतलब मेरे को याद दिलाती हैं उनकी, एंड और गिव्स मी और देती है, इंकरेजमेंट, साहस देती है मेरे को, ड्यू टू which, जिसकी वजह से, she impressed me the most, उन्होंने मेरे को बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस किया था। आफ्टर that, इसके बाद, I participated in many writing competitions, मैंने काफ़ी सारे जो राइटिंग कॉम्पिटिशन्स होते हैं, कॉम्पिटिशन्स का मतलब होता है मुकाबले, राइटिंग कंपटीशन मतलब जो लिखावट से संबंधित मुकाबले होते हैं उनमें मैंने भाग लिया। पार्टिसिपेट का मतलब होता है भाग लेना, एंड और वॉन the prizes, और मैंने काफ़ी सारे प्राइजेस जीते थे। मोर ओवर, इसके अलावा, I really respect हर, मैं उनकी बहुत ही ज़्यादा इज्जत करती हूँ। रिस्पेक्ट का मतलब होता है इज्जत करना, रियली मतलब सचमुच में, एंड और I feel, और मुझे महसूस होता है दैट कि she is the best teacher, कि वे एक बहुत ही अच्छी टीचर हैं। All in all, Missus Mamta was the person, तो मिसेस ममता जो मिसेस ममता है वो एक person थी who impressed me the most, जिन्होंने मेरे को बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस किया था when I was in primary school, जब मैं primary school में थी। सो गाइस आप आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा ऑल इन ऑल यूज़ किया गया है, ये एंडिंग लाइन है। इससे पता चलता है कि आप अपने जो क्यू कार्ड है उसका एंड कर रहे हो। Ending line is very important in our speaking cue card. So guys नीचे आप इसकी एक बार स्टोरी है वो रीड कर सकते हो, आप यहाँ से एक बार इसकी जो ट्रांसलेशन है एक बार रीड कर सकते हो, आपको क्या पता ये बेनिफिशियल साबित हो। So guys that's all for today's video. आज की हमारी वीडियो गाइस यहीं पे समाप्त होती है। I hope guys ये वाली वीडियो आप सबके लिए यूज़फुल साबित हो। सो गाइस आपको हमारी ये वाली वीडियो कैसी लगी हमें लाइक और comment करके ज़रूर बताएं। सो गाइस हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.